आज जोधा भी भावुक हो रही है उसकी सौतन भी और हाँ इन दोनों की ही सासुमा भी क्योंकि ये जोधा अक्वर के सेट पर शूटिंग का आखरी दिन है और जब आखरी दिन होता है तब भावनाय उमर पड़ें ये बहुत वाजिब है लेकिन जोधा किसी तरह अपने आपको कंट्रोल कर रही है और बात करने के लिए तयार हो रही है मैं बड़ी मुश्किल से अपने इमोशन को रोकी हुई हूँ क्योंकि मैं बहुत लंबी आत्रा रही जोधागब से जूरी हुई हो और इसकिर्दान ने मुझे पूरे भारत में क्या पूरे दुनिया में काफी नाम दिया है तो मैं बहुत ही भावुक पल भी है आज जो पल नहीं पाएंगे हम यही तो है ना आप लोग दिखा तो कुछ और रहे है कि हां बहुत चौंग हैं कोशिच कर रहे हैं हसने की लेकिन बहुत याद आईगी हमें हर लेक पिछले एक हफते से अम लोग यह सुन रहे कि आज बंद हो रहा है आज हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा करके हमारे एमोशन निकलते लेकिन आज बिली भी नहीं हो रहा है मतलब ऐसा लग रहे है कि कल वापस हमें अतुल का कॉल टाइम आएगा कि कल आड़ बजे आप आजाना नौब जा जाना पीली नहीं हो रहा है पहली बात तो जोदा जैसा ही हाल बाकियों का भी है उनके लिए भी शूटिंग का आखरे दिन बहुत इमोशनल बन गया है लेकिन जाने से पहले सब मीठी यादें लेकर जाना चाहते हैं इसलिए आखरी शॉट से पहले मुँ मीठा करने के लिए केक काटा गया है और एक दूसरे को केक खिलाने के साथ कुछ मस्ती भी हो रही है जोदा कि सीरियल वाले पती यानि कि अकबर तो बहुत पहले ही अपना आखरे दिन शूट करके चले गए थे लेकिन जोदा के अफली पती आखरे दिन अपनी पतनी का बखूवी साथ दे रहे थे जोदा अकबर सेरियल में आखरी सीन कुछ और होगा लेकिन शूटिंग के आखरी सीन में जोधा बंजारन बनकर किसी अंग्रेज अफसर के टेंट में आई है अंग्रेज ने जोधा के साथ बत्तमीजी की है और जोधा ने उसका गला काट कर अपना आखरी शॉर्ट खात्म किया है और इसी के साथ टीवी सिरिल में जोधा अकवर के धाई साल पूरे कर दिये है मुंबे से श्विताब शक्ति की रिपोर्ट